बहुत अच्छे हो गए तो मैं एक्सपेक्ट करता हूँ और पाकिस्तान से जो लोग देख रहे होंगे वीडियो वो और ज़्यादा खुश होंगे। कल हम आपको मैच जीत के फाइनल में आपसे मिलेंगे, परंतु पाकिस्तान ने आज के बेहतरीन किया, उसके बारे में अपना रिएक्शन दूंगा। Babar azam ने क्या कहा, रिजवान ने क्या कहा और उनके जो मेंटोर है मैथ्यू हेडन उन्होंने क्या कहा, तो आपके लिए बहुत ही स्पेशल वीडियो ये होने वाली है। सो मेरी कल की प्रिडिक्शन आप जाके देख लीजिए, मैंने पाकिस्तान को ऑलरेडी विन डिक्लेयर कर दिया था। आप कल के वीडियो को पूरी देखें, बीस पच्चीस मिनट की है, उसमें मैंने पूरा डिस्क्राइब किया पाकिस्तान ये मैच कैसे जीतेगा और पाकिस्तान की तरफ से प्लेयर बढ़िया कौन होगा। परंतु जहाँ तक मैंने बताया था वैसा ही एग्जैक्टली हुआ। मोहम्मद हारिस को जो रोल दिया गया और मैंने कहा था कि Babar azam semi final में बढ़िया पारी खेलेंगे और उन्होंने अच्छी पारी खेली। So Babar Azam as a cricketer बहुत ज़बरदस्त और उनका भी बैड पैच आया, बैड पैच का थोड़े से मैच में उनके रन नहीं बने और यहाँ पर उन्होंने शानदार अर्धशतक और ये सेमीफाइनल की जो हाफ सेंचुरी है ये उनकी लाइफ टाइम याद रहेगी और ये हाफ सेंचुरी उसकी मेरे हिसाब से बेस्ट हाफ सेंचुरी होगी और वो लाइफ टाइम इसे याद रखना चाहेंगे। परंतु मैच को शुरू से जानते हैं हम कि न्यूजीलैंड की पहले बल्लेबाजी आती है और अगर पाकिस्तान चाहती ना तो न्यूजीलैंड को सौ रन के अंदर भी समेट सकती थी, परंतु Babar azam ने थोड़ा लीनियंट रखा कि सारे गेंदबाजों को मौका दिया कि हाँ भाई आप अपनी गेंदबाजी से अच्छा विकेट निकाल सकते हो। परंतु यहाँ पे शाहीन अफरीदी ने पहले ही ओवर में झटका दिया यहाँ पर फिन एलन का, जहाँ पे न्यूजीलैंड बैकफुट पे। उसके बाद जो हुआ फोर्टी के चालीस पैंतालीस के करीब पे न्यूजीलैंड के तीन विकेट गिरे थे। अगर चाहते वहाँ पे शाहीन अफरीदी या फिर आपके हारिस रऊफ को लगाते और उनका एक और विकेट वहाँ निकालते तो उनके सौ रन भी बनने मुश्किल होते। तो पाकिस्तान की बॉलर्स आज टोटल डोमिनेशन दिखाया। डैरिल मिशेल का पचास और केन विलियमसन जो कि उनको टुक टुक कहा जाता है, उनका स्ट्राइक रेट देख लेना आपकी एक सौ दस एक सौ पंद्रह का, भाई उससे आप क्या फ़ायदा, अगर आप चेज़ करते टाइम ये कर रहे हो तो वो तो बनता ही। परंतु केन विलियमसन ने बहुत घटिया गेम दिखाई। परंतु उसके बाद मेरा रिएक्शन कि भाई पाकिस्तान दो हज़ार नौ के बाद पहली बार सेमीफाइनल जा रही है T20 के, तो काफ़ी pakistan cricket team को मेरी तरफ से कंग्रेचुलेशंस कि भाई बहुत ज़बरदस्त आपकी टीम ने गेम दिखाया और जिस पर आपको सबसे ज़्यादा भरोसा था आपकी ओपनिंग जोड़ी पर उसने सबसे ज़्यादा इंप्रेस किया। कहीं ना कहीं आपकी गोदी में मैच ला के उसने दे दिया कि भाई मैच जीत लो आप। उसके अलावा और क्या है कि यहाँ पे कि पाकिस्तान ने न्यूजीलैंड को चार बार वर्ल्ड कप में हराया था और पहली बार वो T20 world cup के सेमीफाइनल में पहुँच रहे हैं दो हज़ार नौ के बाद। और यहाँ पर रिजवान जो थे प्लेयर ऑफ the match के बाद उन्होंने काफ़ी ज़बरदस्त बात कही कि पिच की कंडीशन अच्छी नहीं थी परंतु काफ़ी पॉजिटिव इंटेंट के साथ है टीम सपोर्ट ने और जो सपोर्ट स्टाफ था उसने बहुत अच्छा इनका साथ दिया, उसी वजह से इनका बेस्ट निकल कर आया और सेमीफाइनल और कह रहे थे कि फाइनल में भी ऐसे ही परफॉर्मेंस की उम्मीद रखूंगा मैं। उसके बाद आते हैं भाई यहाँ पर मैथ्यू हेडन। मैथ्यू हेडन ने तो बताया कि पाकिस्तान की जो बॉलिंग है वो चैंपियन की तरह खेली है और इस वर्ल्ड कप की सबसे डेंजरस बॉलिंग है जिसने किसी भी टीम को यहाँ पे बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं करने दिया। और इन्होंने कहा कि इनकी जो बेस्ट स्ट्रेंथ है ना इसको तो इन्होंने फाइनल के लिए बचा के रखा। तो देखते हैं कि फाइनल में कैसा खेलते हैं। उसके बाद Babar azam कप्तान भाई सॉरी विलियमसन आए थे पहले, विलियमसन ने कहा कि वेरी अनफॉर्चुनेट है कि उनके बॉलर्स उनके लिए उतना अच्छा नहीं कर पाए, परंतु पाकिस्तान को उन्होंने कॉन्ग्रेचुलेट किया और बताया कि क्यों वो टीम जीती और न्यूजीलैंड के लिए बताया कि टाइम से विकेट नहीं निकाल पाई और फर्स्ट पार्टनरशिप जो चली और जो उन्होंने गलत रिव्यू लिए कहीं ना कहीं वो उन्हें लॉस कर गए और फिर भी जो मुकाबला है वो लास्ट ओवर तक की पहली बॉल पे फिनिश कर दिया। और मैन ऑफ the match आपको पता है मोहम्मद रिजवान ही है।
और Babar azam ने कहा कि सारे प्लेयर्स चैंपियन की तरह की तरह खेले हैं। और जैसे मैच खत्म होने के बाद मैं देख रहा था कि मोहम्मद हारिस के जो सारी टीम गले लगा रही थी, भाई मैंने आपको पिछले मैच में बताया था कि जो टर्निंग पॉइंट है ना पाकिस्तान का वो मोहम्मद हारिस है, क्योंकि आप जानते हो जब से वो इस टीम में आया है उसका अटैकिंग गेम आया है, तब से इस टीम का जो जिसे बोलते हैं दिशा पूरी 360 डिग्री से बदल गई है कि हाँ भाई अलग जगह पहुँच गई है ये टीम। और जो टीम किसी टाइम पे एक पाँचवें स्थान पर थी अपने ग्रुप में, वहाँ से लेके फाइनल में सबसे पहले पहुँच रही है, तो कहीं ना कहीं ताज्जुब की बात है। और 1992 रिपीट हो चुका है और वही चल रहा है यहाँ पर। तो अगर इंग्लैंड, मैं चाहता ये कभी हो कि इंग्लैंड इंडिया को हराए तो वही 1992 रिपीट जाए, परंतु यहाँ पर इंडिया मिलने वाली है पाकिस्तान से और हम देखते हैं कि भाई किसमें कितना है दम। परंतु यहाँ पर पाकिस्तान ने जो आज गेम दिखाया है वेल प्लेड, शाहीन शाह अफरीदी की गेंदबाजी एकदम बहुत ज़बरदस्त। उसने जब से उन्होंने नीदरलैंड के खिलाफ गेंदबाजी की है तब से अपने बिल्कुल बढ़िया परफॉर्मेंस वो करते हुए आए हैं। सो पाकिस्तान के लिए आज जो man of the match Rizwan तो है ही, परंतु जो हारिस ने मोमेंटम शिफ्ट किया, जहाँ पे अगर 2-3 विकेट पाकिस्तान के वहाँ गिर जाते तो यहाँ पे आगे दिक्कत आ सकती थी, परंतु यहाँ पर अच्छा किया मोहम्मद हारिस ने, अटैक किया और इनके जो ओपनर्स हैं उन्होंने अपनी लाइफ की बेस्ट यहाँ पे इनिंग खेली है। चाहे आप बायलैटरल में या फिर पूरे साल आप हारते आओ जीतते आओ, जो मर्जी रिकॉर्ड बनाओ नो मैटर, परंतु जो आप एक सेमीफाइनल और फाइनल में इनिंग खेलते हो वो आपकी लाइफ टाइम याद रखी जाती है। और मेरे हिसाब से T20 की वर्ल्ड कप में काफ़ी अच्छी नोक है ये। और देखते हैं टीम इंडिया की तरफ से कौन परफॉर्मर बनेगा और उसके लिए हम थोड़ी देर बाद लाइव आएंगे, उस पर बात करेंगे। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। इंडिया वर्सेस pakistan final चाहते हो तो भी लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और अमेजिंग कॉन्टेंट के साथ।